Hello friends, welcome to another video. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ SolidWorks का कुछ ज्ञान जो शायद आपके बहुत काम आएगा। ये वीडियो बनाने का मोटिव मेरे पास ये था कि मेरे पास एक बंदे का मैसेज आया था जिसका जिसके सॉफ्टवेयर में यही प्रॉब्लम हो रही थी। वो 3D sketch बना रहा था और 3D features अप्लाई करने के बाद अप्लाई हो जाता था, लेकिन वो विजिबल नहीं हो रहा था। तो उसका, उसके लिए उसने मुझे मैसेज किया था और उसका सॉल्यूशन मैंने उसको करके दे दिया। तो मैंने सोचा ऐसा प्रॉब्लम किसी को भी हो सकता है, इसके लिए क्यों ना एक वीडियो बनाया जाए। तो आज उसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। आपके पास कोई मॉडल है, जैसे आपने ये ये हमारे पास ये मॉडल है, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो और technical drawing, engineering drawing projects मैं आपके लिए रोज़ बनाता रहता हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने कोई मॉडल क्रिएट किया है तो उस पर मटेरियल अप्लाई करने के लिए आप जाएंगे अपीयरेंस में। अपीयरेंस में जाने के बाद मेटल में कोई भी आप जैसा आपका मॉडल है उसके अकॉर्डिंग अप्लाई करेंगे। मैं पॉली स्टील अप्लाई किया है, लेकिन ये एक्टिवेट नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? रियल व्यू ग्राफिक ये ऑन कर देते, अरे तब भी नहीं हो रहा है। अब इसके लिए क्या सॉल्यूशन है, क्या करें? Real real view already on है, तो इसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। कई बार क्या होता है, स्केच बनाते हैं, जब फीचर अप्लाई करते हैं तो वो विजिबल नहीं होता है, अप्लाई हो जाता है लेकिन विजिबल नहीं होता है। तो आप वीडियो ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सेटिंग में जाना है एंड then select option जो ऑलरेडी सिलेक्टेड है इस पर जाना है। उसके बाद परफॉर्मेंस सिलेक्ट करना है। परफॉर्मेंस सिलेक्ट करने के बाद और कहीं भी कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, किसी चीज़ को अपने ऊपर नीचे नहीं करना है, सिर्फ ये करना है मेट्स, मेट्स एनिमेशन स्पीड, इसको सिंपली बढ़ा देना है। सॉरी, ये ऊपर वाला कर्वेचर जनरेशन जो लेवल ऑफ डिटेल लिखा है इसको नॉर्मली इंक्रीज कर देना है।
इंक्रीज करने के बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे तीन ऑप्शन आते हैं, use shaded preview, use software जो यह डिफ़ॉल्टली इनएक्टिव है, और थर्ड है एनहेंस्ड ग्राफिक परफॉर्मेंस, ये अभी अनचेक है। तो इसको सिंपली करना क्या है, आपको चेक कर देना है और ओके, ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको करना क्या होगा, सॉलिड वर्क को अभी ऑफ कर देना है, मतलब क्लोज कर देना है। एग्जिट करने के बाद हम रीओपन करेंगे, वापस से आपको सॉलिड वर्क ओपन करना है। ये चालू हो रहा है तब तक आप, आपको कोई सवाल है, कोई दिमाग में आपके डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। और हाँ, हमारे इस वीडियो को पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और दूसरों को भी शेयर कीजिए ताकि यही जानकारी सबको मिले और उनका भी कुछ प्रॉब्लम हो तो सॉल्यूशन उनको भी मिल जाए। चलिए अब हो गया है तो हम क्या करेंगे, उसी मॉडल को वापस रीओपन करेंगे। अब देखिए रियल व्यू अप्लाई हो चुका है। जो अपीयरेंस हमें हमें चाहिए, जो अपीयरेंस हमने अप्लाई किया था वो यहाँ एक्टिवेट हो चुका है। अभी रियल व्यू ऑफ करेंगे तो अभी ये इसकी कंडीशन उस टाइम में ऐसी थी जब हमने सेटिंग नहीं किया था। और अभी आप देखिए तो आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और दूसरों को शेयर कीजिए। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ओके, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।
Don't forget to share, like and subscribe. Thanks for watching.